Hello students, good morning, आज हम class 1, science के chapter 12, water के question answer discuss करेंगे, पहले oral question के answer discuss करेंगे, then हम exercise के question answer discuss करेंगे, देखो page number 74, तो चलो सुरू करते हैं, number 1, name any four activities for which water is used in your home, आपके घर में कौन-कौन सी गति विधियों के लिए या कारिय के लिए आप पानी को इस्तिमाल करते हैं पानी को पीते हो और नहाते हो, कुकिंग करते हो और कपड़े साप करते हो तो लिखना drinking, cooking, bathing और washing तो यहाँ पर लिखना पानी के मुख्य स्रोथ कौन सा है रेन है तो यहाँ पर रेन लिखना आरे आये रेन जब बारिस होता है तो उसका पहला पानी हमारे प्रूथवी पर पड़ता है और वो मीटी के अंदर चला जाता है तो मैन सोर्सेस है रेन तो यहाँ पर रेन लिखना बारिस आरे आये रेन देन नमबर थ्री वाय सुड़ वी नौट ड्रिंक डाटी वाटर हमको क्यूं गंदा पानी नहीं पीना चाहिए अगर हम गंदा पानी पीएंगे तो क्या होगा हमको बहुत सारी बिमारी हो सकता है इस जैस क्या लिखना वी सुड़ ना ड्रिंग डाटी वाटर बीकाज इट कैन काज मेनी डिजी जैस तो यह होगा इसका एंसर यहाँ पर लिखना कुकिंग सी ओ ओ के आई एंग कुकिंग डब्लु ए एस एच आई एंग वासिंग बाटिंग एंड ड्रिंकिंग डियार आई ए 2. और 8. तिक दा कॉरेक्ट एंसर को यहीता है दो कि अ ड्रिंक ड्रिंक डियार घ्र ne तो यहां पर कोकिंग डो कोटीम देम पाने यहгеं में कर लिखना टॉतaking में में गने पानी के मुख्या श्रोथ क्या है रैन है या रीभर है नदिया है या बारी से बारी से तो रैन लिखना रैन के उपर टिकरना रैन इसमें सोर्स अब वाटर ऑन आर्थ जैन नमबर थ्री क्लीन अबलिक डाटी वाटर कें कॉज डिजिजेस कौन सा पानी पीने से हमको या डाटी वाटर गंदा पानी तो डाटी के उपर टिक करना डाटी वाटर कें कॉज डिजिजेस देन नमबर फोर प्लांट्स नेड वाटर टू ग्रो अबलिक फर बाथिंग प्लांट्स को पैड पोधों को पानी क्यों चाहिए वो छोटे से बड़े होने के लिए बढ़ करने के लिए बड़े होने के लिए चोटे से बड़े होने के लिए ग्रो करने के लिए तो ग्रो के उपर टिक करना प्लांट्स नेड वाटर टू ग्रो तो नमबर ए और और ओरल पोस्चिन के अंसार अपने अपने भूप में करना